प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आप सभी का मैं डॉक्टर तेजब प्रकाश स्वागत करता हूँ। आज हम लोग माध्यमिक शिक्षा पाठ्यक्रम के अंतर्गत वेदाध्ययन पुस्तक 245 में व्याकरण विषय का अध्ययन करेंगे। पुस्तक संख्या दो, Path 18 का द्वितीय भाग हम लोग आज अध्ययन करेंगे। जैसा कि पूर्व में हमने देखा है, वैदिक व्याकरण के अंतर्गत वेद के जो शब्द हैं उनका, उनकी सिद्धि करना, ऐसे शब्दों की सिद्धि करना हम लोग सीख रहे हैं। इस पाठ के अंतर्गत भी उसी प्रकार से विभिन्न प्रत्ययों का प्रयोग सूत्रों के माध्यम से हम लोग देखेंगे। आइए प्रथम सूत्र पर चलते हैं। पहला सूत्र है अठारहवां अध्याय का द्वितीय भाग में पंद्रहवां सूत्र छंदसी ठई। सूत्र है छंदसी ठई। यह ठई प्रत्यय का विधान करता है और लोक में लौकिक व्याकरण या लौकिक शब्दों के सिद्धि के लिए वर्षाभ्यष्ठक यह सूत्र वर्षा आदि शब्दों से ठक प्रत्यय का विधान करता है। किंतु वेद में वेद विषय के अंतर्गत यह सूत्र छंदसी ठई अर्थात ठई प्रत्यय का विधान छंद के अंतर्गत, छंदसी यहाँ सप्तमी विभक्ति है, अर्थात छंद में वेद में वर्षा आदि प्रातिपदिकों से शैषिक संज्ञक ठई प्रत्यय होता है। उदाहरण देखें हम लोग, वार्षिकम, यहाँ पर वर्षासुभवम, इस प्रकार यह विग्रह में हम देखते हैं वर्षा शब्द से ठई प्रत्यय का विधान किया गया है। इसी क्रम में दोनों में हम देखते हैं कि एक में ठई हो या ठक हो, दोनों में ठ ही बचता है, किंतु ठई जब होता है तब वह शब्द आदि उदात्त हो जाता है, जबकि ठक होता है तब कित होने के कारण वह अंतोदात्त हो जाता है। इसलिए यही दोनों में अंतर देखने को मिलता है। अगले सूत्र की ओर हम लोग चलते हैं। अगला सूत्र है वसंताच।
अगला सूत्र है वसंताच, अर्थात यह यहाँ पर भी उसी प्रकार से छंदसी पद की अनुवृत्ति आ रही है। अतः छंद के अंतर्गत अथवा वेद में वसंत आदि ऋतुवाचक जो शब्द हैं, उससे कालवाचक जो शब्द हैं, उससे वसंत आदि शब्दों से शैसिक संज्ञक तद्धित के अंतर्गत ठई प्रत्यय का विधान होता है। यह सूत्र भी वसंताच, यह सूत्र ऋतुवाचक यदि वसंत शब्द होता है तो उससे ठई प्रत्यय का विधान करता है। उदाहरण देखने से और स्पष्ट होगा। देखें, वासंतिकम शब्द बनता है वासंतिकम। इसका मंत्रों में, वेद मंत्रों में विभिन्न स्थानों पर प्रयोग मिलता है। वासंतिकम की सिद्धि वसंतर्तौ भवम, जो वसंत ऋतु में उत्पन्न होए वही वासंतिक कहा जाएगा। इस व्युत्पत्ति से ऋतुवाचक जो वसंत शब्द है उससे वसंताच इस सूत्र के द्वारा ठई प्रत्यय का विधान होता है और ठई को ठस्येकः इस सूत्र के द्वारा एक आदेश होने के पश्चात अन्य विभक्ति आदि कार्य होते हैं, वर्ण सम्मेलन आदि कार्य होते हैं, जिससे वासंतिकम यह शब्द की सिद्धि होती है। तो यहाँ पर ऋतुवाचक वसंत शब्द से वासंतिकम यह प्रयोग ठई प्रत्यय होकर के बनता है। अगला सूत्र हम लोग देखते हैं। अगला सूत्र है हेमंताच। सूत्र है हेमंताच, अर्थात हेमंत उसी प्रकार से पूर्व की भांति ही यहाँ पर भी ऋतुवाचक कालवाचक हेमंत शब्द यदि होता है तो उससे ठई प्रत्यय का विधान यह सूत्र भी करता है। ठई की अनुवृत्ति आ रही है तो इस क्रम में यहाँ पर भी हेमंतिकम, जैसे वहाँ वासंतिकम था, यहाँ पर हेमंतिकम हेमंतिकम यह बनता है। हेमंते भव्य, इस व्युत्पत्ति के द्वारा हेमंत शब्द से, इस सूत्र के द्वारा हेमंताच इस सूत्र से ठई प्रत्यय होता है। और जैसा कि हमने देखा, हेमंत शब्द से जब ठई प्रत्यय होगा तो वह ठई प्रत्यय होकर के यकार का अनुबंध लोप तथा ठकार को इक आदेश होकर के विभक्ति आदि कार्य होकर हेमंतिकम यह शब्द की सिद्धि होती है। यह भी वैदिक शब्दों में या वैदिक मंत्रों में हमें देखने को मिलता है। अगले सूत्र की ओर हम लोग चलते हैं।
अगला सूत्र है द्वयचः छंदसी। द्वयचः छंदसी, दो पद हो गए इसमें, द्वयचः छंदसी। यह भी छंद की बात हमें बता रहा है, अर्थात वेद के अंतर्गत द्वयचः हम विभिन्न सूत्रों से अनुवृत्ति ग्रहण करते हैं और उनको ग्रहण करके अर्थ होता है कि विकार होने पर, विकार अर्थ यदि आता है, जैसे सरस्य विकार सरमयम, विकार या विपरिणाम बदलाव जब हमें देखने को मिलता है तो जैसे दूध का विकार दही है, तो विकार अर्थ होने पर मयट प्रत्यय होता है इस सूत्र के द्वारा छंदसी, अर्थात छंद में वेद में। उदाहरण शरमयम, यहाँ सरस्य, शर मतलब कहते हैं तृण, तिनका, जो घास का टुकड़ा होता है, उस सर का जो विकार है, परिवर्तन होकर के जो तत्व दिखाई देगा वही शरमय कहा जाएगा। और इस विग्रह से द्वयच छंदसी जो यह सूत्र है, इस सूत्र के द्वारा मयट प्रत्यय होता है। मयट प्रत्यय होने पर अनुबंध लोप इत्यादि कार्य होकर तथा विभक्ति आदि कार्य सु इत्यादि कार्य होने पर शरमयम यह रूप सिद्ध होता है। यहाँ पर हम देखते हैं शर शब्द से मयट प्रत्यय, टकार की लोप, टकार का लोप हो जाता है चूटू इस सूत्र से, और शरमय तथा विभक्ति आदि कार्य होकर के शरमयम यह रूप सिद्ध होता है। इस प्रकार से वेद में विभिन्न शब्दों का निर्माण हमें देखने को मिलता है। आगे हम बढ़ते हैं पुनः। अगला सूत्र है, अगले सूत्र की ओर हम लोग चलें। नोत्वर्ध बिल्वात, नोत्वद, नोत्व द्वर्ध बिल्वात। वेद के अंतर्गत इसमें न, उत्व, वर्ध, वर्ध्र, बिल्व इत्यादि शब्द जो होते हैं उनके विकार और अवयव अर्थ में तद्धित संज्ञक मयट प्रत्यय का विधान होता है, लेकिन यहाँ पर उसका बाध किया जाता है। वेद के अंतर्गत हम देखते हैं कि उकारवान उत्व आया हुआ है, न उत्व, तो उत्व अर्थात उकारवान से और द्वयच की अनुवृत्ति आ रही है और उसको ग्रहण करके षष्ठी या समर्थ प्रातिपदिक से वर्ध्र, बिल्व आदि शब्द से विकार और अवयव अर्थ में तद्धित संज्ञक मयट प्रत्यय जो होता है उसका यह बाध करता है। जैसे वार्ध्री, यहाँ पर वर्धस्य विकारः, इस विग्रह के द्वारा, विग्रह के अंतर्गत मयट प्रत्यय की प्राप्ति होती है द्वयच छंदसी इस सूत्र से। द्वयच छंदसी इस सूत्र के द्वारा मयट प्रत्यय प्राप्त होता है, लेकिन यह सूत्र उसका निषेध कर देता है और निषेध हो जाने पर अण प्रत्यय हो करके, पुनः ङीप प्रत्यय हो करके, अनुबंध लोप इत्यादि कार्य होकर वार्ध्री यह प्रयोग सिद्ध होता है। अन्यथा यहाँ पर भी मयट प्रत्यय हो जाता। मयट प्रत्यय का यह बाध करके और इससे बाधित हो जाने से अण प्रत्यय होकर के ङीप इत्यादि प्रत्यय होकर वार्ध्री यह प्रयोग सिद्ध होता है। इसी प्रकार आगे हम लोग चलते हैं। अगला सूत्र है ढस छंदसी। सूत्र है ढस छंदसी, ढह छंदसी, छंद के अंतर्गत, वेद के अंतर्गत। यहाँ पर सप्तम्यंत जो समर्थ साधु अर्थ में वेद के अंतर्गत सभा प्रातिपदिक से तद्धित संज्ञक ढ प्रत्यय का विधान किया जाता है। इसमें बहुत से शब्द पूर्व के सूत्रों से ग्रहण किए जाते हैं, इसीलिए सभी को मिलाकर और उस अनुवृत्ति को ग्रहण करते हुए नवीन अर्थ निकलता है। अतः यहाँ पर केवल यद्यपि दो ही पद हैं ढ छंदसी, लेकिन पूर्व से सप्तम्यंत इत्यादि की सभा प्रातिपदिक की इन सब की अनुवृत्ति आती है पूर्व के सूत्रों से, जिससे हम अर्थ यहाँ ग्रहण करते हैं। इस प्रकार से ढ प्रत्यय पर में होने का यह विधान करता है। जैसे सभेय सभायाम साधु, सभायाम साधु, सभा में श्रेष्ठ व्यक्ति जो उचित आचरण करने वाला व्यक्ति है उसे सभेय कहेंगे। इस विग्रह में सभायाम साधु अर्थात यह साधु अर्थ में ढ प्रत्यय, सभा शब्द से इस सूत्र के द्वारा ढ प्रत्यय हुआ है। सभा और ढ इस स्थिति में आयनेयी नियह फढ़गजगाम प्रत्ययादि नाम एक सूत्र है। उस सूत्र के द्वारा ढ के स्थान पर ए आदेश हो जाता है। सभा और ए इस स्थिति में यची भम एक सूत्र है, उससे भ संज्ञा होती है। यसेत च से आकार का, सभा का जो आकार है उसका लोप हो जाता है और सब धन ए इस स्थिति में वर्ण संयोग इत्यादि कार्य होकर सभेय यह प्रयोग सिद्ध होता है। यहाँ हम देखते हैं इसका मूल प्रयोजन है ढ प्रत्यय करना। जब ढ प्रत्यय हो जाता है तो उसी के आधार पर ए आदि इत्यादि आदेश होकर के सभेय यह प्रयोग सिद्ध होता है। अगले सूत्र की ओर हम लोग चलते हैं। अगला सूत्र है पाथो नदीभ्याम ड्यण। पाथो नदीभ्याम ड्यण। यह सूत्र ड्यण प्रत्यय का विधान करता है। यह विधि सूत्र है। जैसा कि हम जानते हैं, छह प्रकार के पाणिनि जी के द्वारा बनाए गए सूत्र हैं। संज्ञा च, परिभाषा च, विधिर्नियम एव च, अतिदेशो अधिकारश्च षड्विधम सूत्र मुच्यते। तो यहाँ पर विधान करता है यह सूत्र, ड्यण प्रत्यय का विधान करता है, इसलिए यह सूत्र इस प्रकार से विधि सूत्र है। उदाहरण देखते हैं हम लोग, पाथो नदीभ्याम ड्यण। यहाँ पर पाथस शब्द से और नदी प्रातिपदिक से तद्धित संज्ञक ड्यण प्रत्यय होता है। तत्र भव इस अर्थ में, तद्धित के अंतर्गत तत्र भव एक सूत्र आता है, साथ ही साथ उससे संबंधित विभिन्न अर्थ ग्रहण होते हैं, विभिन्न प्रयोग देखने को मिलते हैं, उससे उत्पन्न होना इस अर्थ में। तो यहाँ पर पाथ्य, यह जो शब्द है पाथस शब्द से पाथसी भवः, मार्ग से जो उत्पन्न होने वाला है, इस विग्रह में भवे अर्थ में विद्यमान जो पाथस शब्द है उसकी प्रातिपदिक से इस सूत्र के द्वारा ड्यण प्रत्यय हुआ है। पाथस और ड्यण इस स्थिति में अनुबंध लोप होकर पाथस और य, डकार और डकार का लोप होकर यह बचता है। उसके बाद टिलोप इत्यादि कार्य होकर पाथ य इस स्थिति में विभक्ति कार्य होकर सु अरुत्व विसर्ग ये सब विभक्ति कार्य के अंतर्गत आ जाते हैं और इन विभक्ति कार्यों के द्वारा वर्ण संयोग, अरुत्व विसर्ग विभक्ति के द्वारा कार्य किए जाते हैं, तब पाथ्य यह रूप निष्पन्न होता है। इसके पश्चात हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला सूत्र है सगर्भ सयूथ सनुताद्यन। सगर्भ सयूथ सनुताद्यन।
यहाँ पर यन प्रत्यय का यह सूत्र विधान करता है। किन किन अर्थों में देखें, सप्तम्यंत सगर्भ शब्द हो या सयूथ शब्द हो या सनुत शब्द हो तो इन प्रातिपदिकों से तद्धित संज्ञक यन प्रत्यय होता है। यन प्रत्यय पर में होता है, बाद में उसका विधान होता है। इन शब्दों के बाद जैसे सगर्भ्य, यहाँ पर सगर्भ सूत्र में आया है सगर्भ सयूथ सनुतात यन, इन पंचमी विभक्ति दिया गया है तो इन शब्दों से यन प्रत्यय का विधान होता है। एक उदाहरण देखते हैं हम लोग, सगर्भ्य सगर्भे भवः, साथ में उत्पन्न होने वाले, एक ही गर्भ से उत्पन्न होने वाले, एक ही माता के कई पुत्र पुत्रियां। तो इस प्रकार से सगर्भ सगर्भे भवः, इस विग्रह में भव अर्थ में विद्यमान इस सूत्र के द्वारा सगर्भ सयूत सनुताद्यन सूत्र के द्वारा यन प्रत्यय होकर सगर्भ यन, इस स्थिति में अनुबंध लोप इत्यादि कार्य होकर यचि भम से भ संज्ञा यस्येति च से अकार का लोप होकर सगर्भ य तथा वर्ण संयोग इत्यादि कार्य होकर सगर्भ में आकार का लोप हो जाएगा तो वह हलंत हो जाएगा। तो इस प्रकार से वर्ण सम्मेलन होकर सगर्भ शब्द तथा विभक्ति आदि कार्य होकर सगर्भ्य इस रूप की सिद्धि होती है। इसी प्रकार इसमें आए हुए जो अन्य शब्द हैं सयुध्य सनुत्य, यह भी इसी प्रकार से यन प्रत्यय लग करके सिद्ध होते हैं। आइए अगले सूत्र की ओर हम लोग चलते हैं। अगला सूत्र है बर्हिषि दत्तम। यह सूत्र यत प्रत्यय का विधान करता है। वेद के अंतर्गत जैसा कि छंदसी की अनुवृत्ति आ रही है तो वेद विषय के अंतर्गत यह बर्हिष शब्द से, बर्हिष प्रातिपदिक से दत्त अर्थ में, देने अर्थ में, दिया गया अर्थ में यत प्रत्यय का विधान होता है। पर में अर्थात बाद में किया जाता है, बर्हिषि दत्तम। तो बर्हिषि दत्ता इस विग्रह में दत्तार्थ में विद्यमान जो बर्हिष है, बर्हिष शब्द है, बर्हिष प्रातिपदिक है, उसको इस सूत्र के द्वारा बर्हिषि दत्तम इस सूत्र के द्वारा यत प्रत्यय होकर बर्हिष यत इस स्थिति में अनुबंध लोप आदि कार्य होकर तथा दंत सकार के स्थान पर मूर्धन्य सकार होकर बर्हिष य वर्ण संयोग आदि कार्य होकर विभक्ति कार्य इत्यादि होकर बर्हिष बर्हिष्येषु यह रूप सिद्ध होता है। बर्हिष्येषु, यहाँ पर बर्हिष्य दत्तम, दत्त अर्थ में यत प्रत्यय हुआ है। अगले सूत्र की ओर हम लोग चलते हैं। इसी क्रम में यह भी सूत्र यत प्रत्यय का विधान करता है। सूत्र है दूतस्य भाग कर्मणि, दूतस्य भाग कर्मणि। यहाँ पर भी यत प्रत्यय की अनुवृत्ति आ रही है पूर्व सूत्र से, और षष्ठ्यंत जो समर्थ शब्द होता है, दूत शब्द है, उस दूत शब्द या प्रातिपदिक से भाग और कर्म यदि वाच्य है, अभिधेय है, कहा जा रहा हो, तो ऐसी स्थिति में दूत शब्द से यत प्रत्यय का विधान होता है। जैसे शब्द है दूत्यम, यहाँ पर दूतस्य भागः कर्म वा, यह अर्थ निकल रहा है, इस यह विग्रह स्पष्ट हो रहा है। यहाँ पर दूत शब्द से दूतस्य भाग कर्मणि इस सूत्र के द्वारा यत प्रत्यय हुआ है, और यत प्रत्यय होकर तकार की इत संज्ञा तथा तस्य लोपः से लोप होकर दूत य इस स्थिति में पूर्व की भांति भ संज्ञा तथा आकार का दूत के जो तकार है उसके अंतर्गत जो आकार है उसका लोप होकर और उसके पश्चात संयोग होने पर दूत्यम दूत्यम विभक्ति आदि कार्य होकर दूत्यम यह प्रयोग सिद्ध होता है। इसी प्रकार अगले सूत्र की ओर हम लोग चलते हैं। अगला सूत्र है जो कि यत प्रत्यय का ही विधान करता है। सूत्र है रेवती जगती हविष्याभ्यः प्रशस्ये। रेवती जगती हविष्याभ्यः प्रशस्ये। यह प्रशस्य अर्थ में श्रेष्ठता बताना हो, उस अर्थ में यत प्रत्यय का विधान करता है। उसके लिए शब्द भी इसमें बताए गए हैं, रेवती शब्द से, जगती शब्द से और हविष्या शब्द से। ऐसे प्रातिपदिकों से यत प्रशस्य अर्थ में यत प्रत्यय का विधान किया जाता है। तो इस सूत्र के द्वारा रेवत्यम यह प्रयोग हम लोग सिद्ध करते हैं, रेवत्याह प्रशस्यम। इस विग्रह के अंतर्गत यत प्रत्यय का विधान हुआ है। इस सूत्र के द्वारा इत संज्ञा इत्यादि कार्य होकर भ संज्ञा इकार का लोप होकर रेवत, रेवती में जो इकार थी उसका भी सेति च से लोप हो जाता है। रेवत और य, यत का य बचता है। इन दोनों को संयोग करके निष्पन्न होते हुए विभक्ति आदि कार्य करते हुए रेवत्यम यह रूप सिद्ध होता है।
यहाँ पर रेवती शब्द से यत प्रत्यय हुआ। इसी प्रकार जगती शब्द से, इसी प्रकार हविष्या शब्द से भी देखते हैं कि शब्दों की निष्पत्ति होती है। यह पाठ यहीं समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।